नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका पाइटल यूटोरियल में और आज हम बात करेंगे वाइल लेकिन उससे पहले एक छोटा सा मैसिज है आप उसे सुन लीजे और उसके बाद हम क्लास कंटिनूर करें वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब करें और उसके पास जो बेला ऐकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले हम वाइल लूग की सिंटेक्स को समझ लेते हैं तो वाइल लूग को जो code होंगे वो run होंगे और अगर true नहीं हुआ तो वो code run नहीं होंगे और condition के बाद एक colon आएगा और उसके बाद जो condition के true होने पे जो codes run होंगे वो four spaces चार space देने के बाद उनको लिखा जाएगा और जो four spaces के बाद जो code लिखे जाते है उन्हें कहा जाता है while clause, क्योंकि ये while condition पे depend करते है, अगर while condition true होता है, तो ये codes run होंगे, नहीं तो ये code run नहीं होंगे, next, clause के बाहर आने का तरीका होता है, backspace करके आपका indent बिल्कुल while के साथ आजाएगा, that means आप अब while loop के बाहर है, ये code 3 है, वो while loop के बाहर है, that means, ये code 3 जो है, वो इस while loop के condition पे depend नहीं करता, पिछले वीडियो में हमने किया था, if statement के बारे में, तो दोनों में काफी similarity आपको देखने को मिलेगा, if keyword use हुआ था, यहाँ पे while keyword use हो रहा है, उसके बाद एक condition आता है, और if statement पे भी एक condition आता है, फिर एक colon आता है, और यहाँ पे भी एक colon आता है, फिर if clauses लिखे जाते हैं, जो four spaces देने के बार लिखे जाते हैं, तो यह तो थी similarity, दोनों के while और if statement की similarity, चलिए अब हम जरा difference भी देख लेते हैं, कि दोनों में difference क्या है, चलिए तो फिर अब समझते हैं, if और while में difference क्या है, जबकि if condition आपको पता है, कि if condition forward direction की तरफ चलते हैं, जैसे कि अगर यह condition false होता है, तो यह codes जो है, वो run नहीं होंगे, और इन्हें skip करता हुआ, आगे के जो program की code है, वहाँ पे उनको वो execute करेगा, और अगर यह condition true होता है, तो इनको execute करने के बाद, वो बहार आएगा, और उसके बाहर जो code है, उनको execute करेगा, जबकि while loop में, अगर यह false होता है, तब तो if और while same है, यह skip हो जाएगा, और यह skip होने के बाद, इस while clause के बाहर जो code है, उनको execute करेगे, लेकिन अगर यह condition true होता है, तो यह codes run होंगे, और होने के बाद, जैसे यह codes, जो while clause के अंदर जो codes होंगे, वो run होंगे, और उनके run होने के बाद, यह program वापिस while के पास चले जाएगे, और वापिस इस condition को check करेंगे, यह major difference है, if और while, if statement में condition एक बार ही check होता है, और जबकि while loop में, condition बार-बार चेक होगा, यह वापिस चला जाएगा, जबकि यह if में, इसके बाद, next, forward direction में वो आ गया आते है, चले इसको और clearly समझने के लिए, हम कुछ examples ले लिते, example box is equal to 0, एक variable ले लिया में और उसको assign कर दिया, 0 से, that means, इस box में मैंने 0 store कर दिया, ठीक है, if box is less than 5, एक हो गया condition, और condition के बाद आएगा, colon, right, if keyword, condition और colon, और उसके बाद आएगा, कि अगर condition to what, क्या करना है, और वो लिखने के लिए, four spaces का gap होता है, ठीक है, तो print करना है, hello coder, यह क्योंकि string है, तो आपको single year double codes के अंदर लेना है, और अब, मैं इस code block से, यह if clause के बाहर आ जाता हूँ, backspace प्रेस करके, print, फिर मैं लिखता हूँ, the end, right, तो यह program, क्या करना है, यह 0 है, तो यह condition क्या होगा, box is 0, box is 0, तो यह condition क्या होगा, is 0 is less than 5, तो यह condition होगा, true, right, यह सही है, 0, 5 से, चोटा है, तो यह true होगया, और true होगया, इसलिए, यह statement जो code block के अंदर है, if clause में है, वो run होगा, और वो क्या है, उसमें लिखा है कि आपको print करना है hello coder, तो hello coder print हो जाएगा, और उसके बाद, यह complete होगया task, और फिर वो next, बाहर निकला आएगा, यह statement से, और बाहर देखेगा, जो भी code है, उसको run करेगा, और बाहर का code बता रहे है, कि आपको print करना है the end, तो वो the end भी print करेगा, चलिए, तो फिर इसको run करके देखते हैं, तो यह सबसे पहले hello coder print करता है, क्योंकि यह condition true है, और उसके बाद बाहर आता है, और बाहर आने के बाद, the end, जो if statement के बाहर का statement है, उसे run करता है, चलिए, इसी program को हम while में लिखते हैं, इसे copy कर लेता है, इसे इची कर देता हूँ, और comment out कर देता हूँ, ताकि यह execute ना हो, triple single quote, या triple double quote होता है, multiple line comment out के लिए, paste करता हूँ, और if 0 equal to value, ठीक है, और if के जगह में लिखता हूँ, while condition आगया, while condition आगया, और फिर बाकी का same, अब क्या हो रहा है, box variable है, जिसका value 0 है, यहाँ पर condition है, इसे check करना है, तो यह है 0, और चेक करते हैं, while look की क्या, 0, 5 से छोटा है, और condition बताते हैं, यह सही है, true, और सही है, तो फिर यह print करना है, तो यह print हो जाएगा, hello coder, और उसके बाद, यह क्या होता है, एक बर मैं आपको, यहाँ पर आपको difference समझा जाएगा, if और, while loop में, तो अब इस program को run करते हैं, और यह, हम एक infinite loop में चले गए हैं, जो यह अब बन नहीं हो रहा है, और infinite loop से बाहरा आने के लिए आपको प्रेस करना होगा, control और c, तो यहाँ हुआ क्या, यह condition है, जैसे कि आप देख रहे हैं, कि if और while, दोनों का ही काम होता है, यह condition को चेक करना, basically यही काम है, उन दोनों का, यहाँ पर condition चेक आप और अब यह condition चेक करना है, तो while क्या करना है, यह 0 है, 0 is less than 5, जो कि true है, तो अगर true है, तो इसे execute करना है, तो इसे execute करता है, और execute करने के बाद, unlike if statement, if statement का क्या होता है, यह counter यहाँ से सीधा इस पर आ जाता है, और वो इसको परिट करता है, लेकिन while में, यह counter वापिस चला जाता है while पर, यह नीचे को नहीं आता, वापिस इसलिए इसे loop कहा जाता है, यह वापिस while की तरफ चला जाएगा, और दुबारा इसे check करेगा, और दुबारा भी, फिर से box का value कितना है, box का value तो अब भी 0 ही है, तो अब भी box is less than 5 है, फिर से true हो जाता है, और फिर से print कर देता है hello coder, यह लूप की तरह यहां पर counter घुरूब रहा है, जबकि if statement में, if statement में क्या होता है, कि counter यहां compare करता है, print करता है, और counter सीधा नीचे आ जाता है, तो forward direction में counter चलता है, जबकि while में, यहां check करता है, और true है तो print करता है, जो भी statement, आप जो भी instruction लिखोगे, वो करता है, और फिर counter वापिस while पर चलता है, और फिर से check करता है 0 is, तो यह हमेशा 0 is less than 5, condition आएगा, और हमेशा इसे true मिलेगा, और हमेशा यह print करता रहेगा, और इसलिए यह एक infinite loop में चला जाएगा, चलिए इस program को थोड़ा सा change करते हैं, पहले हम if पर करते हैं, इसे comment out कर देते हैं, और अब हम इसका comment आटा देते हैं, क्योंकि अब हमेशा इस program को करना है, तो यह same है, box equal to 0, जो variable को हमने 0 assign किया, if box is less than 5, यह condition है, यह true होता है, और true होने के बाद यह print होता है, अब इसके बाद हम code block के अंदर ही, यानि कि, if clause के अंदर ही, एक और instruction देते हैं, code लिखते हैं, box equal to box plus 1, right, तो यह दोनों जो है, यह code block के अंदर आ गया, और क्योंकि यह true हो रहा है, तो यह और यह दोनों ही instructions माने जाएंगे, follow किया जाएंगे, तो यह 0 है, 0 is less than 5, तो यह print हो जाएगा, सबसे पहले तो hello coder, और उसके बाद box is equal to box plus 1, that is 0, box कितना है, 0, 0 plus 1, 1 हो जाएगा, right, और 1 होने के बाद, क्या होगा, क्योंकि if statement जो है, forward direction में जलता है, तो यह next line में आ जाएगा, if clause के बाहर आ जाएगा, और आने के बाद, print, end state में, चली है, इसको run करते हैं, और यह, तो hello coder print करता है, और end, the end, जो के बाहर है, आपको print करता है, और box equal to box plus 1 का क्या हुआ, चली हम इसे भी बाहर print करते हैं, box, print, box, right, इसे दुबारा से run करते हैं, और अब यह आ जाता है, hello, this hello coder सबसे पहले, फिर यह plus होगा, 0 plus 1, 1 होगया, फिर print करता है, the end, और उसके बाद print करता है, box, box क्या है, क्योंकि 0 plus 1, 1 हो गया था, तो box is 1, चली है, अब इसी प्रोग्राम को इससे हम comment out करते हैं, और इसी प्रोग्राम को हम, while में करते हैं, यह comment अटा रिखते हैं, box is equal to 0, while box is रिज़े, ठीक है, box, equal to box plus 1, अब क्या हो रहा है, again, यह true होता है condition, true होते ही यह print होता है, और print होने के बाद, box equal to box plus 1, मतलब box is 0, 0 plus 1, equal to 1, और फिर counter उपर को जाता है, और यहाँ फिर से check करता है, इस बार क्या होता है, 1 is less than 5, फिर से आता है true, फिर से आ जाता है true, और फिर से वो, undo कर दिता हूँ, और फिर से यह, इससे print करता है, hello coder को, और फिर से यहाँ आ जाता है, फिर आता है box plus 1, अब box क्या हो गया था, 1, तो 1 plus 1 कित्ता हो गया, 2, 2 हो गया, फिर counter चला जाता है उपर, और उपर जाने के बार, फिर दिखता है, 2 is less than 5, फिर से आ जाता है true, और फिर से, यह print होता है, फिर यह 2, अब 2 plus 1, 3 हो जाता है, तो इसी तरह, 5 less than 5 तक रहेगा, और जैसे ही less than 5 से उपर आ जाएगा, तो यह हो जाएगा statement, suppose यह हो जाता है, 4, चलते चलते, और 4 plus 1 हो जाता है, 5, और यहाँ पर आके चेक करता है, 5 is less than 5, तो इसे false मिल जाता है, यहाँ पर हो जाता है, यह condition, false, क्योंकि 5 is less than 5, is false, तो यह रन नहीं करेगा, फिर यह यहाँ आ जाएगा, यहाँ करेगा, यहाँ करेगा, तो यह आप देख रहे हैं, one, two, three, four, five, five times, helloコorder प्रेट होता है, क्योंकि लूप five times गूमता है, और उसके बार यह एक यह बार प्रेट होता है, यह एक बार ही प्रेट हो रहा है, the end, जबकि लूप बाच बार गूम रहा है, अइसा क्यों, इसलिए क्योंकि लूप यह है और यह लूप के बाहर है इंडेंडेशन से समझ में आता है जो इंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडे दुबार रण करते हैं और अब आप देखेंगे 1,2,3,4,5 the end और फाइव इसका वेल्यू फाइनली क्योंकि यह क्या हो रहा है इंक्रिमेंट हो रहा है इंक्रिमेंट हर बार जैसे जैसे लूप खुम रहा है इंक्रिमेंट हो रहा है इंक्रिमेंट होते होते एक टाइम आता है जब 5 वेल्यू आ जाता है और यह फाल्स हो जाता है और फाल्स होने के बाद यह लूप रूप जाता है और रूपने के बाद वह लूप से पहार आ जाता है राइक एक्जाक्ली उसी तरह लेकिन यही जो है यह difference है आपके if statement में if statement में क्या हो रहा है यह counter वापस नहीं जा रहा है इसलिए box equal to box plus one वाउन वैल्यूखी रहेगा box का उसके उपर नहीं जाएगा वैरेस लूप में यह rotate होता रहेगा तो उमीद करता हूं कि आप if statement और while loop के बिच उनके differences और उनकी similarities दोनों को समझ गया हो जलिए अब देखते हैं कि हम एक infinite loop वह है जो continuously चलता रहेगा कभी कहीं नहीं रुखेगा और उस infinite loop को हम हमें अगर बीच में रोकना हुआ तो हम उसे कैसे रोक सकते हैं तो इसके लिए है ब्रेक स्टेटमेंट और ब्रेक स्टेटमेंट हमेशा लूप के अंदर यूज होगा लूप के बाहर यूज नहीं होगा चले एक छोटा सा प्रोग्राम लेते हैं while true और यह याद रखेगा कि while true हमने जैसे ही ले लिया तो हमने condition को already true मान लिया तो already true हो गया यह false नहीं होगा तो जो code block है वो तो run होगा है क्योंकि जो code block होगा जो while clause है उनमें जितने भी code होगे वो तभी रन होते है जब condition true होता है और यहाँ पर हमने condition कुछ लिखा नहीं सीधा value लिख दिया true तो यह तो run होगे और यह कब तक रहनों में जब तक false नहीं होगा और क्योंकि यहाँ को condition नहीं है से fixed हमने true लिख रखा है तो यह कभी false नहीं होगा तो यह एक infinite loop बनने जा रहा है तो चलिए हम इसमें एक variable लेते है name और उसमें और पासवर्ड जब तक password नहीं होता हम चाहते है कि यह repeatedly आता रहे इसलिए हमने लूप जो है यह infinite loop ले लिया कि हमें नहीं पता कितने attempt में यह password वो करेंगे तो इसलिए हमने उसे open रखा है कि आप कितने भी चाहिए पहली first attempt में आप password सही लिख दो या second attempt में या hundred attempt में या thousand attempt में इसलिए हमें number नहीं पता तो हम while loop और यह याद रखेगा जब भी आपको ऐसा कोई problem आपके सामने आता है जा number of attempts आपको पता नहीं है fix आपको पता नहीं है वहाँ पर आपको while loop यूज करना है यह बड़ा important है while loop बहुत कम यूज होता है लेकि जब भी यूज होता है जब आपको exact number of reputation कितनी बार आपको loop करना है वो अगर आपको पता दी तो आप while loop यू तब तक loop में कुमना है जब तक हमें exactly यह नहीं मिल जाता यह चली अब भी अगर हम रन करते हैं तो क्या होने वाला है यह एक infinite loop जो आपको continuously पूछता रहेगा please type the password please type the password और कुछ नहीं करेगा चली इससे रहे रन करते हैं क्योंकि यह already true है क्या है इंडेंडिशन एरर जरूर देखेगा अगर किसी से भी हो सकता है लेकिन एरर को पड़ना बहुत इंटेशन… अब हमने करने में गलती की है, यह रख सकते हैं देख सकते हैं अब यह पूछ रख से प्लीज टाइप पास्वर्ड पास्वर्ड हेलो कुछ भी आप लिखते जाओ यह एक इन्फाइनिट लूप है और यहां से आप बाहर लिया सकते हैं राइट अब कंट्रोल सी प्रेस करके आप बाहर आ सकते हैं आप इस स्टैप को क्लोज कर लिखते हैं तो अब यह है इन्फाइनिट और इस इन्फाइनिट लूप को हमें रोकना है कब रोकना है जब सही पास्वर्ड आ जाए तो हमें एक कंडिशन डालेंगे इसके अंदर एक इफ स्टेट्मेंट डालेंगे तो कंपेर का है इफ नेम इस एकुल टू सपोस गोल्ड तो इफ ने तो यहां ॉलाञ जाएगा और यहां ब्रेक अगर सही आगया और ब्रेक कहां से लूप से बाहर निकलता है रूप से बाहर गए यह प्रेंट होगा और नहीं आते तो नहीं प्रेंट होगा अब इससे रण करते हैं पहने लोग कुछ गलत लिखते हैं दूसरी बार के गलत लिखते हैं और तीसरी बार सही पासवर्ड लिखते हैं गोल्ड और यह फिर में डाता है वेलकम होम के आने का मतलब है कि यह लूप से बाहर हो चुका है इसलिए लूप के बाहर का जो स्टीमेंट है उसे एक्जिक्यूट कर ला है तो यह है ब्रेक का और एक एक अग्जाम्पल ले लेते हैं सपोस हमने एक वेरिबल लिया एक्स इकुल तो जीरो और यहां पर हमने इसलिए इसलिए एक्स इसलिए कि एक्स अग्ण यह क्याय एक्सहराय data में रेक्स वदीए यह uzonरोट लेड़की। हमने नमबर फिक्स कर दिया आंके आ हां रेक्स झाल ऊंत। हमने रेक्स हमने लेक्से tänGS … ha re 왔 week 2 से कCAR दिया हैं 28 अघ्सलिए push repart धिक्स हता ऐग्स पेक्स और यहां लिखते हैं, प्रिंट करना है, अब यहां मैं आप से जानना चाहता हूं कि अगर हम यहां पर प्रोग्राम को रन करते हैं, तो क्या होगा? क्योंकि X is less than 10 लिखा है, तो क्या यह लूप 10 टाइमस रन होगा? या फिर क्या होगा? यह लूप जो है, वो इन फाइनाइट लूप होच पहा है, क्यों? क्योंकि X is 0, 10, and 0 is always less than 10, और 0 is less than 10, हमेशा रहेगा, यह आएगा, प्रिंट X, X means again, 0 प्रिंट करेगा, फिर काउंटर उपर वाइल में चला जाएगा, चेक करेगा, 0 is less than 10, आंसर हैगा, ट्रू, और फिर यह वापिस आएगा, फिर प्रिंट करेगा 0, फिर काउंटर उपर जाएगा, फिर वोई 0 is less than 10, फिर आंसर आएगा, पर यह जिरू प्रेंट करेंगा और यह continuous infinite loop में चला जाएगा इसे रण कर लेते हैं और यह आप देख सकते हैं जिरू प्रेंट होई रहा है हमें क्या करना है यह जो x का वैल्यू है इसे increase करना है इसे increase करना होगा तो इसको increment करने का तरीका है x equal to x plus 1 तो अब क्या होगा x is 0 यह 0 है और यह प्रेंट हो जाएगा पहले 0 प्रेंट होगा क्योंकि यहा आएगा यहा देखेगा 0 this is x तो this is also x तो यह देखेगा what is x x is 0 0 is less than 10 तो answer आएगा true तो क्या करेगा फिर क्या करेगा x is equal to x plus 1 0 plus 1 1 हो जाएगा फिर काउंटर चला जाएगा फिर काउंटर चला जाएगा वाइगा वाइगा 1 is less than 10 answer is true तो प्रेंट x what is x now x is 1 right फिर यहा आएगा next x equal to x plus 1 that is 1 plus 1 1 plus 1 is 2 और फिर काउंटर वाइल में चला जाएगा 2 is less than 10 फिर answer आएगा true तो print x 2 प्रेंट हो जाएगा इस तरह से वो last पे वो चला जाएगा 9 तक 9 प्रेंट होने के बाद यहाँ आएगा x is equal to 9 plus 1 it is 10 और फिर काउंटर यहाँ जाएगा वाइल फिर चेक करेगा 10 is less than 10 और यह बुलेगा तब यह answer आएगा false और जैसी यह answer आएगा false यह लूप skip कर देगे और यह end हो जाएगा और वो skip बाहर अगर आपको देखना है कि लूप के बाहर आया तो बाहर एक state बिट आपने को suppose अब हम इसे रन करेंगे और जैसा कि आप देख रहे हैं यह 0 से 9 तक प्रेंट करता है और लूप प्रेंट के बाहर आता है तो अब इसमें हम एक काम कर सकते हैं suppose जैसे यह value x का value update होता होता 5 तक आता है हमें वहां पर ही रोक लेना है क्योंकि यह condition तो कह रहा है कि 10 तक that means 10 times यह loop repeat होगा लेकिन हमें उससे पहले रोकता है तो हम उससे पहले भी रोक सकते हैं पर एक condition लेंगे if statement लेके if x is equal to equal to 5 अब लिया colon यहां कर रहते हैं break अगर 5 हो जाता है तो आप break करते हैं तो अब हम इसे run करते हैं और आप दीख सकते हैं 0 to 4 और उसके वाद loop के बाहर आ गया the end चलिए तो यह था break कैसे use करना है और break के साथ और एक है continue चलिए तो अब हम समझते हैं continue statement continue statement को समझाने के लिए एक चोटा सा प्रोग्राम करेंगे हम यहां पर एक number लेंगे num is equal to say हम initialize करें 4 मतलब 4 num variable में हमने 4 store कर दिया उसके बाद हम while loop लेंगे while और condition लेंगे while num is less than 0 और colon दे जे जे तो यह हमारा condition है कि कब तक यह while loop चलेगा जब तक num that is 4 is less than 0 यह आएगा चलिए सबसे पहले num value को decrease कर दो num equal to num minus 1 जैसे जैसे loop चलेगा हर बार one minus होता जाएगा num से और हमें इसके साथ हम प्रेंट करते जाएगे num तो इसे रहन कर लेते हैं क्या है पर्स्ट कंडिशन आएगा इस बाघ्याइगा टो फोल इस अ इस लेस तन पूर इस अ इस जेए आगा जाएगा ट्रू इस अग्रेंट रूर्ट इस प्रेंट शुजए आगा ज़न नहीं बाद पहला क्या करेगा पहला नम is equal to num minus one that is four minus one three हो जाएगा और फिर print होगा नम नम क्या हो गया three तो three print हो जाएगा और उसके बाद फिर हम आएंगे फिर यहां से यहां से जैसे कि आपको पता है वाइल लूप में last जो वाइल ग्लाउस का last statement है last instruction है वहां से counter वापिस लूप के पा पास चला जाता है और दुबारा से condition को test किया जाते है तो यहां से वापिस आएगे वापिसा के हम देखेंगे अब क्या हमारे वाली नम का three three value हो चुका है और three is greater than zero two answer two आएगा two आएगा तो कि यह execute होगा यह लाइग तो num minus one हो जाएगा that is three minus one two हो जाएगा और फिर print num अब num क्या हो जाएगा तो अब प्रेंट हो जाएगा num two फिर से यहां से फिर counter वापिस चला जाएगा while loop में क्योंकि यह loop है last line से counter automatically उपर while loop में चला जाएगा और वहाँ पर condition test होता है तो फिर हमें आया two is greater than zero फिर से true है तो while clause run हमें दोनों तो पहले होगा two minus one that is one और फिर print num num हो गया one तो अब print हो जाएगा one फिर वापिस counter वाइल हो जाएगा condition check होगा अब है num one one is greater than zero फिर से true हाएगा और फिर num is equal to num minus one that is one minus one हो जाएगा 0 और print num that is zero अब print हो जाएगा zero और फिर वापिस counter उपर आएगा और उपर आके देखेगे num that is zero is greater than zero अब आएगा इसका result false और false जैसे होगा यह educate में होगे और यह program यहीं पर खत्म हो जाएगा तो चलिए अब इसे हम run करके देखते हैं यह हटा लगते हैं तो जैसा आप देखे हैं three two one और zero print हो गया right अब हम क्या करते हैं अब हम say for example हम चाहते हैं जैसे three two one one पर जैसे आता यह और यह loop खतम हो जाना चाहिए लूप से हमें बहार आना चाहिए लूप से बहार आने का मैंने बताया आपको चेक करना है तो आप कोई भी statement है जो बाहर का run हो रहा है loop के बाद यह white clause के बाहर जो है और रहन हो रहा है यह loop के बाहर हो गया है तो पूरा complete करने के बाद यह condition जब false हो जाता है तो लूप के बाहर आता है और आके हम यह statement जो है इसे execute करते हैं और जो भी result है वो भी print करते हैं जो command हम देखा है कि print करना 5++ 5 that is 10 print हो जाता है अब हम चाहते हैं कि जैसे ही one आ जाए गलिए one आते ही यह loop यहीं खतन हो जाए और जो यह line है यह execute हो जाए लोग लूप के बाहर आ जाए तो यहां पे हमें condition डाल सकते हैं चेक करने के बाद एक statement ले लेते हैं if num is equal to equal to 1, right, one होते हैं हम क्या करना है लूप से निकल जाना है लूप से बाहर जम करना है बाहर सीज़़ा यहां जंप करना है लूप से बाहर आना है, तो आप कर चुके हैं आपको बताए, ब्रेक से हम लूप से बाहर जंप कर जाते हैं, बाहर निकल आते हैं, चले तो इसे रण करते हैं, और जैसे आपने देखा 1, 1 जैसे हो गया, तो 3, 2, 2 के बाद 1 आता है, तो 1 जैसे इसने देखा धी, नम is equal to 1 हो यह लूप से जंप करा और जंप करके बाहर आ गया और बाहर कर जो इंस्ट्रक्शन जो भी होगा उसे वो एग्वीक्यूट करेगा यह आपको अर्डी पता है अब तक अब हम यहां पर अब ब्रेक की जगा इसे रहन करते हैं तो continue कि क्या कर रहा है continue exactly आप इसको अगर समझना चाहे तो देखे 3 प्रिंट हो गया two print हो गया zero print हो गया one print नहीं वा थेट मींस इसा one को skip कर दिया और फिर और फिर टूरा end होने के बाद लूप बाहर आता है और बाहर आता है जो भी print करने को खाया है जो भी अप देखे के यहां पर बसे अलगतर दो आँँ आँ वो प्रिंट हो जाएगा तो यहां पर क्या हो 4 is greater than 0 होगा, that is true, तो नम माइनस 1 होगा, 4 माइनस 1, 3, और यहां, फिर यहां पर चेक होगा, नम is equal to, नम is equal to 1, that is 3 is equal to 1 है क्या, तो यह है पाल्स, तो यह कुछ भी नहीं होगा, यह एग्रिक नहीं होगा, फिर नम is equal to 3, 3 हो जाएगा 3, फिर दोबारा, अब 3, गांटर लास् लाइन से, जो clause है, code block है, या clause है, वाइन clause है, वो उसके लास्ट लाइन से counter वापिस वाइन दूट में चला जाता है, और condition चेक होगा, तो अब होगा, 3 is greater than 0, जहां पर फिर से true आजाएगा, तो true आते ही, यह रन होगा, 3 माइनस 1, 2, और उसके बाद, यहां पर if statement चेक 2 is equal to 1, है क्या, फिर false हाएगा, तो यह अब भी execute नहीं होगा, फिर यह लाइन, इस लाइन पर आजाएंगे, last line पर यह execute होगा, फिर num, that is 2, 2 print हो जाएगा, अब फिर last line से counter loop पर while loop में जाएगा, टेस्ट करेंगे, 2 is greater than 0, और यह भी true है, 2 is greater than 0, तो फिर यह लाइन execute होगा, num minus 1, 2 minus 1, 1 हो जाएगा, और यहाँ पर फिर से चेक होगा, num is now 1, अभी 1 है, तो 1 is equal to 1, चाहिए सही है, तो यहाँ पर true आजाएगा, और true जैसे आएगा, तो यह statement जो है, continuous statement, यह run हो जाएगा, और continuous statement क्या करता है, continuous statement, चो counter चलता हुआ आ रहा है, step by step, यहाँ आते, फिर यहा आते है, फिर यहाँ आते है, लूप जिस तरह से घूंग रहे, उसको continuous statement यहाँ से वापस वहाँ मिलतेगा, तो continuous statement इस last statement तक आने नहीं देगा, जो लूप यहाँ तक पहुचा, यह प्रूव होते है, continuous statement यहाँ मिला, तो यहाँ से वापस वाइल पर भीज़ देगा, और यह यहाँ पर फिर चैक होगा, तो यह जो है, यह one equal to one जब हो जाएगा, true यह आएगा, तो यह statement रहने होगा, यहाँ से ही counter को वापस वाइल में भीज़ दिया जाएगा, और यह फिर यह चैक होगा, कि one is greater than zero, तो फिर यह statement आएगा true, और true आने के बाद फिर one minus one हो जाएगा, zero फिर यह zero is equal to one, compare होगा, और यहाँ पर इसमार आजाएगा false, और false आने के वज़े से यह execute नहीं होगा, तो counter जो है, यहाँ तक आजाएगे, और यहाँ पर हम print करेंगे, num that is zero, और फिर zero वापस counter उपर तो जाएगा, चैक होगा, zero is greater than zero, अब यह हो जाएगा false, और false होते हैं, यह पूरा का पूरा लूप run नहीं होगा, सीधा बाहर आजाएगे हम, अब बाहर आके जो statement है, print hello, यह print हो जाएगा, तो आशा करता हूँ, आपको continue, break, while loop के बारे में अभी clearly समझा पाया हूँ, अगर आपको लगता है कि मैं आपको समझा नहीं पाया, तो comment box में जरूर लि वीडियो पनाऊंगा, मेरा उद्देश से एक है कि आपके सारे concepts clear होने चाहिए, चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में,